ब्रेक के बाद खेल की खबरों में बढ़ते हैं आगे। विश्व के बड़े युवा फुटबॉल टूर्नामेंट गोथिया कप के लिए स्पेशल ओलंपिक भारत ने शुक्रवार को भारतीय दल के लिए सैंड ऑफ सेरेमनी का आयोजन किया, जहां स्पेशल ओलंपिक भारत के अध्यक्ष मल्लिका नड्डा भी मौजूद रहीं और उन्होंने उम्मीद जताई कि भारतीय दल इस टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन की तस्वीर को सामने रखेगा। मल्लिका नड्डा से खास बातचीत की हमारे संवाददाता नारायण सिंह ने।
भारतीय टीम gothia कप में खेलने के लिए जा रही है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा यूथ चैंपियनशिप फुटबॉल टूर्नामेंट है। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं स्पेशल ओलंपिक भारत की प्रेसिडेंट डॉक्टर मल्लिका नड्डा जी। मैडम, आपका स्वागत है। भारतीय टीम एक बड़े टूर्नामेंट को खेलने जा रही है, जो कि सबसे बड़ा टूर्नामेंट है फुटबॉल का। तो किस तरह से देखते हैं कि इस तरह की जो पहल है, जो समावेशता का सिद्धांत है, उसको किस तरह से बढ़ावा देगा ये टूर्नामेंट में?
Special Olympics Bharat inclusion revolution के लिए काम कर रही है और आज हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि गोथिया कप स्वीडन में स्पेशल ओलंपिक्स भारत की टीम रिप्रेजेंट करेगी, जहां लगभग 80 देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 1700 टीम्स इस गेम के लिए स्वीडन आ रही हैं। हम सब स्पेशल ओलंपिक्स भारत की ओर से स्वीडिश एम्बेसी में हमारे स्पेशल एथलीट्स चैम्पियंस का सेंड ऑफ सेरेमनी करने के लिए आए हुए हैं और हमें इस कार्यक्रम के माध्यम से इंक्लूसिविटी के विषय को हम आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं और सबसे बड़े फुटबॉल टूर्नामेंट में भारत और भारत से स्पेशल ओलंपिक्स भाग लेगा, ये हम सब के लिए खुशी की बात है।
मैम, अब आप जो एशिया पैसिफिक काउंसिल उसकी चेयरपर्सन भी हैं, तो इस नई पारी को किस तरह से देखते हैं आप? चैलेंज के तौर पे देखते हैं और या देखते हैं कि एक अवसर है जो कि स्पेशल ओलंपिक्स का जो मिशन है उसको आगे ले जाने का?
As a chairperson advisory committee Asia Pacific region, मुख्य रूप से हमारे सभी देशों में स्पेशल ओलंपिक्स का कार्यक्रम सुचारू रूप से चले, इसका एक प्रयास हमें करना है। स्पेशली हमारे जो भारत के नेबरिंग कंट्रीज़ है, भूटान है, नेपाल है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, इन सभी देशों में इन प्रोग्राम्स को बढ़ावा देने के लिए हम प्रयास करेंगे।
भारतीय खेलों की बात करें तो एक जिस तरह से प्रधानमंत्री हर एथलीट को, हर खेल को बढ़ावा दे रहे हैं और इंटरेक्ट करते हैं खिलाड़ियों से, उनको प्रोत्साहन करते हैं, वो जीतते हैं तो उनसे मिलते हैं और हारने पर भी उनको एक उनका जो हौसला बढ़ाते हैं। तो इस चीज़ से एक, एक चीज़ देखी गई है, जो प्राइवेट सेक्टर है, कॉरपोरेट है, वो भी खेलों में आगे बढ़कर आ रहा है और खेलों को सपोर्ट कर रहा है। तो ये, ये जो गवर्नमेंट और जो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर की जो भागीदारी है, इसको किस तरह से देखते हैं आप?
और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से खेलों को प्रोत्साहन दिया है, जिस तरह से सभी प्रकार के खेलों में आज विद्यार्थी रुचि लेने लगा है, युवा आगे बढ़ने लगा है। ये सब पहल और प्रयास आदरणीय प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद के कारण संभव हुआ है। स्पेशल ओलंपिक्स, पैरा ओलंपिक्स जैसे खेलों को भी मन की बात में उजागर करके हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमें स्थान दिया है, इनको मोटिवेशन दी है। तो मुझे लगता है इसके माध्यम से हम इनको एक लाइफ ऑफ डिग्निटी भी देते हैं और एक आत्मनिर्भर निर्भरता की ओर बढ़ाने का एक प्रयास भी है।
तो आप देख सकते हैं किस तरह से भारत में खेलों का एक चहुमुखी विकास हो रहा है। न केवल सिर्फ जो मेन खिलाड़ी होते हैं, बल्कि जो पैरा गेम्स हैं, जो स्पेशल गेम्स हैं, उनमें भी खिलाड़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और मेडल जीत रहे हैं और देश का नाम रोशन कर रहे हैं। और हम सोचते हैं कि इसी तरह से ये प्रयास चलता रहेगा और हमारे खिलाड़ी आगे चलकर और जो आने वाले टूर्नामेंट हैं उसमें और मेडल जीतेंगे और देश के लिए जो एक गौरवान्वित करने का पल है उसको और लाएंगे। कैमरा पर्सन गौरव के साथ नारायण सिंह, DD News, Delhi.
और।